फिलोसफर्स और हिस्टोरियन्ट ये कहते हैं कि किसी भी व्यक्ति और समाज की जो निजी जिन्दगी होती है उसी मैंसे सारजनी जिन्दगी शुरू होती है जो व्यक्ति अपनी प्राइवेट लाइफ में होता है न वही पॉब्लिक में होता है अपनी निजी जिंदगी में वो जिस तरह का विवहार करेगा अपनी सारजनी जिंदगी में उसी तरह का लोकाचार बनेगा जैसे आपको सुनकर बहुत हती आएगी लेकिन ये गंभीर बात पूरे यूरोप में कही जाती है कि यूरोप में ये जो डेमोक्रेसी है ना प्रजातंत्र ये चौदवी शताब्दी में आया है उसके पहले यूरोप में डेमोक्रेसी नहीं है प्रजातंत्र नहीं है प्रजातंत्र उनके हाँ लगबग 600 साल पहले आया ये जो डेमोक्रेसी है इसको जब लाया गया तो इसके बारे में सबसे ज़्यादा किताना लिखी गई है यूरोक में और वो ये बताती है कि डेमोक्रेसी मिकला कहां से तो वो कहते हैं डाइलिंग टेबल से और यहां पर अगर कोई political science का student होगा तो उसको ये पढ़ाया जाता है भारती इस पर सवाल पूछे जाते हैं सो नंबर का प्रशन पत्राता है उसमें 20 नंबर का सवाल होता है कि यूरोप का प्रजातंत्र कहां से निकला विस्तार से वरणन करिये 20 नंबर का सवाल है बिये और हमें तो उसका उत्तर ये है कि यूरोप का प्रजातंत्र डाइनिंग टेबुल से निकला खाने की मेज से प्रजातंत्र की शुरुवात कोई है ये सारे फिलोसफर्स और हिस्टोरियन्स इसको मानते है अब खाने की मेज तो निजी जीवन का हिस्ता है प्राइवेट लाइफ का हिस्ता है लेकिन डेमोक्रेसी पप्लिक लाइफ का हिस्ता है तो निजी जीवन में जो आप डाइनिंग टेबल पर करते हैं वो सारे जलिक जीवन में करने लगें तो उसी को पारलेमेंटरी डेमोक्रेसी कहते हैं दुर्भागे से हमने इसी पार्लिमेंट्री डेमोक्रेसी को बिना सोचे समझे स्विकार किया गांदी जी इसके बहुत खिलाब थे लेकिन गांदी जी को मानने वालों ने गांदी जी की बात मानी दे गांदी जी कहते थे कि अंग्रेजों को विदा किया है तो इनकी अंग्रेजियत को भी विदा कर दो साथ में इस अंग्रेजियत के हमें कोई लाब नहीं होने वाला हमने अंग्रेजियत को विदा कर दिया लेकिन उनकी अंग्रेजियत को समाल के रख लिया और उसमें सबसे बड़ी अल्रेजियत है पार्लिमेंटरी डेमोक्रेसी संसदीय लोस्तन जो यूरोप में निकला है डाइनिंग टेबल से ये एक छोटी सी बात है कि डाइनिंग टेबल से डेमोक्रेसी निकली है इसको समझने में मुझे दो-तीन साल लगे और आप बिलकुल साख छित्र मुझे दिखाई देता मेरे ब्याक्याल के बीच में ये आए डाइनिंग टेबल पर पत्ती साथ नहीं रहते बच्चे साथ नहीं रहते और पत्ती खाना खाता अपने दोस्तमित्रों के साथ तो ऐसी ही उनकी स्टेट है राज जी की विवस्ताई और उसको वो डेमोक्रेसी कहते है ये डेमोक्रेसी वहाँ साथ आठ सो साल से चल रही है इसमें क्या होता है बाप ने जो बोल दिया वो कानून बाप ने जो बोल दिया वो नियम राजा ने जो बोल दिया वो कानून राजा ने जो बोल दिया वो नियम हमारे यह क्या होता है शास्त्रों ने बोला वो कानून शास्त्रों ने बोला वो नियम शास्त्र की मानना है मावाप की ने और शास्त्र के बाद हम किसी को मानते हैं तो गुरू गुरू ने जो बोला नियम गुरु ने बोला वो कानून उनक्या नहीं तो वहाँ क्या होता है राजा सब कुछ तै करता है प्रजा को तै करने का अधिकार नहीं राजा जो कुछ तै करेगा प्रजा फालन करेगी प्रजा उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगी ये उनकी माननिता है अब इस माननिता में कानून कैसे है नियम कैसे है व्यवस्थाए कैसी है यूरोप में जितने बड़े बड़े राजा हुए सब ने अपने अपने कानून बनाए और उन में काफी जगड़े हुए वो राजा बदलते थे कानून बदलता था राजा बदलता था कानून बदलता अब हमने भी क्या किया यूरोप की लकल करके पारलिमेंटरी डेमोकरिसी ले आया यहां भी क्या हो रहा है सरकार बदलती है कानून बदलते हैं सरकार बदलती है कानून बदलते हैं एक सरकार एक कानून बनाती है दूसरी कहती है ये बेकार है इसका बदल दो दूसरा लाओ हमारे यहाँ जो धर्म शास्त्रों के आधार पर तनातन सकती था जो कानून में माना जाता था वो सब हट गया अब CPC, IPC, RPC, CRPC सरकार बदलती रहे हम उसके हिसाब से चलते है और वहाँ सरकार कौन चलाता है राजा राजा कहां से आएगा जो परमपरा से है उसका बाप राजा तो बेटा राजा बेटे का बेटा राजा बेटे का बेटा राजा अब हम किलाते हैं कि भारत में भाई वतीजाबाद ये तो आने ही वाला है क्योंकि यूरोप की नकल की हमने